अलो प्रेंट्स सिलास फूट साला में आपका स्वागता है। सलाद आप बहुत तरह की खाए होंगे पकड़ी की सलाद, टमाटर की सलाद, प्याज पत्ती की सलाद, इंग्रिज सलाद, तो आज में बनाए रही हूँ, पियर, एपल, फूट सलाद, जो हमारे सरी खेले बहुत पाली की एकन पी जरूर दबाए, मैंने ये रेड एपल, पियर, और ग्रीन एपल, इसकी में सलाद बनाऊंगे, तो रेड एपल, पियर, ग्रीन एपल, प्राय शुरू करते हैं, एपल को कट करेंगे, इस तरह से कट करें, कि बीच जो है, वो बीच में रहे जाए, आपको चितनी सलाद बना ली है, आपको यूज़ करें, रेड एपल, इनके छिलके नहीं होता रहे, छिलके खाते हैं, तो हमारे सरी में फाइवर मिलता है, मैं ये सलाद दो के हिसाथ से बना रहे हैं, अगर आपकी एपल थोड़ी सी खराब है, तो इसे जरूर निकाल दे, और इस लंबा भी कट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे चौप कर लें, आपको वेट लोग करना है, तो आप कोई भी फूर्ट आपके डाइक में जरूर सामिल करें, या वेजी टेबल भी आप सामिल कर सकते हैं, ग्रीन एपल भी बाजार में आसाली से मिल जाती है, और सबज को भी हम जब सुधारते हैं तो उने पहले ही दो लेना चाड़िए उसके बाद में ही कट करें सारे फ्रूट्स मैंने चॉप कर लिये हैं इसे एक बाउल में थाली कर देंगे थोड़ा सा स्पाइसी और थोड़ा सा मीठा फ्लेवर देंगे जिससे खाने में बहुत ही ज्यादा स्वादिश्ट लगें इसमें डालेंगे काली मिर्ची पाउडर बारिक पिसा हुआ कि अगर आपके पास काली मिर्ची वाइड है तो आप वाइड भी यूज़ कर सकते हैं तुटी स्पून हनी क्यों हनी हमारे सहयत के लिए अच्छी रहती है आप चाहे तो सकर भी यूज़ कर सकते हैं या फिन मिसरी या गुड कोई भी चीज़ आप एड़्ट करके खा सकते अब इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए मैं इसमें एंड कर रही हूँ ओड्स जो आपके पास कोई भी ओड्स है तो आप इसे इसमें डाल दें इसे मिक्स कर ले और 5 मिंट इसे बाउल में लढ़ने दे ताकि जो हनी है वो हमारे सारे फूट्स में अच्छे से अंदर से मिक्स करने के बाद 5 मिंट इसे बाउल में रहने दे और फिर इसे सर करें आपको अगर वेट लोज करना है तो आप इसे डाइट में जरूर सामिल करें सवरे नास्ता नहीं करते हैं तो आप एक बाउल इसे खा सकते हैं आपको इसे खा सकते हैं